सभी दोस्तों को नमस्कार, मैं अनिल ChanakyaNiti यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के सेशन में हम करेंगे Haryana gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आज का सेशन आप स्किप नहीं करें, पूरा देखें। तो बिना देरी किए हम आज का सेशन शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आज का सेशन का आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, हरियाणा साहित्य अकादमी। हरियाणा साहित्य अकादमी का गठन कब हुआ? 9 जुलाई 1970 को। 9 जुलाई 1970 को हरियाणा के अंदर साहित्य अकादमी बनाई गई है। Very very most important question है आगामी परीक्षा के लिए, तो ये सेशन आपने स्किप नहीं करना है। इस सेशन को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। हमारे हर लेटेस्ट सेशन यानी हर लेटेस्ट वीडियो को पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हरियाणा में, हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय क्राफ्ट मेला कहाँ लगता है और कब लगता है? यानी हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय क्राफ्ट मेला कहाँ लगता है? सूरजकुंड फरीदाबाद के अंदर। सूरजकुंड फरीदाबाद में हरियाणा के अंदर क्राफ्ट मेला लगता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरजकुंड क्राफ्ट मेला कब लगता है? तो सूरजकुंड क्राफ्ट मेला फरीदाबाद में लगता है प्रतिवर्ष यानी हर साल 1 फरवरी से 15 फरवरी के बीच, 1 फरवरी से 15 फरवरी के बीच फरीदाबाद में सूरजकुंड क्राफ्ट मेला लगता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, हरियाणा का सबसे, हरियाणा का सबसे चर्चित और लोकप्रिय लोक कवि किसे माना जाता है? हरियाणा का सबसे चर्चित और लोकप्रिय लोक कवि किसे माना जाता है? तो एक ऐसा नाम उनसे पूछा है जो एक हरियाणा का सबसे प्रसिद्ध और लोकप्रिय लोक कवि के रूप में जिन्हें जाना गया, पंडित लक्ष्मीचंद। पंडित लक्ष्मीचंद एक ऐसा नाम है, इनको आप अच्छी तरीके से याद करें, जो काफ़ी फेमस हरियाणा के लोकप्रिय लोक कवि हुए हैं। तो पंडित लक्ष्मीचंद इसका आंसर करेक्ट होगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है, हरियाणा में, हरियाणा में सुल्तानपुर नेशनल पार्क, हरियाणा में सुल्तानपुर नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है? गुड़गांव। गुड़गांव का वर्तमान में नाम क्या है? गुरुग्राम। तो प्राचीन नाम और वर्तमान नाम जिलों के आप अच्छी तरीके से याद कीजिएगा और कौन सा जिला कब बना, क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम में एग्जामिनर पूछता है। और कमेंट बॉक्स में साथियों जरूर बताइएगा गुड़गांव जिला यानी जिसका नाम वर्तमान में गुरुग्राम है वो जिला कब बना है, यानी गुड़गांव जिला कब बना है। तो ये कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आपने देना है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है, हरियाणा में कलेसर, हरियाणा में कलेसर राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है? तो कलेसर राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में बनाया गया है? यमुनानगर में। यमुनानगर के अंदर कलेसर राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया है। काफ़ी बार प्रवेश एग्जाम में पूछा जा चुका है कलेसर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? यमुनानगर के अंदर। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है, हरियाणा में, हरियाणा में मगरमच्छ, हरियाणा में मगरमच्छ प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है?
बोरसेंदा कुरुक्षेत्र। बोरसेदान कुरुक्षेत्र के अंदर हरियाणा में मगरमच्छ प्रजनन केंद्र है। मैंने एक वीडियो प्रजनन केंद्र पर बनाई हुई है जो काफ़ी बार प्रवेश एग्जाम में प्रजनन केंद्र पूछे गए हैं, तो उस वीडियो को आप लिस्ट में जाके जरूर देखिएगा। काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रजनन केंद्र जो काफ़ी बार एग्जाम में एग्जामिनर ने पूछे हैं, उस वीडियो के अंदर मैंने वही करवाए। एक छोटी सी वीडियो है, आप उस वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि प्रजनन केंद्र से रिलेटेड काफ़ी बार एग्जाम में एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ ही लेता है। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हरियाणा में गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ पर बनाया गया है? पिंजौर पंचकुला। पिंजौर पंचकुला के अंदर गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र बनाया गया है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है? हरियाणा में मोर और चिंकारा, हरियाणा में मोर और चिंकारा प्रजनन केंद्र कहाँ पर है? झाबुआ रेवाड़ी के अंदर। झाबुआ रेवाड़ी के अंदर मोर और चिंकारा प्रजनन केंद्र बनाया गया है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट है हरियाणा में, हरियाणा में इंडियन नेशनल, हरियाणा में इंडियन नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी कहाँ बन रही है? तो बिनोला, बिनोला कहाँ पर है? गुड़गांव। गुड़गांव का वर्तमान में नाम क्या है? गुरुग्राम। गुरुग्राम के अंदर बिनोला के अंदर इंडियन नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी बनाई जा रही है। नेक्स्ट आता है हरियाणा केंद्रीय, हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो हरियाणा केंद्र केंद्रीय विश्वविद्यालय बनाया गया है, वो कहाँ पर है? जाटपाली। तो जाटपाली कहाँ पर है? महेंद्रगढ़ के अंदर। साथियों इसका जवाब भी आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, महेंद्रगढ़ जिला कब बनाया गया? तो कब बनाया गया इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में मैंने बताइएगा। अगर आपको नहीं मालूम तो मैं अगली वीडियो में इसका आंसर बता दूंगा। तो नेक्स्ट पढ़ते नेक्स्ट क्या है? हरियाणा किन अक्षांशों के बीच स्थित है? हरियाणा किन अक्षांशों के बीच स्थित है? सत्ताईस पॉइंट उनतालीस डिग्री से तीस पॉइंट पचपन उत्तरी अक्षांश के बीच हरियाणा स्थित है। तो इनको आप अच्छी तरीके से याद करें कौन सी अक्षांश के बीच स्थित रहेगा। नेक्स्ट आता है हरियाणा किन देशांतरों के बीच स्थित है? तो किन देशांतरों के बीच हरियाणा स्थित है? उत्तरी अक्षांश के बीच मैंने पढ़ा, और आज जो आपको स्क्रीन पर नजर आया है वो है चौहत्तर पॉइंट अट्ठाईस से सतहत्तर पॉइंट छत्तीस पूर्वीय देशांतर के बीच। तो हमने उत्तरी अक्षांश में पढ़ा था सत्ताईस पॉइंट उनतालीस डिग्री से तीस पॉइंट पचपन उत्तरी अक्षांश, और देशांतर के बीच है चौहत्तर पॉइंट अट्ठाईस से सतहत्तर पॉइंट छत्तीस डिग्री पूर्वीय देशांतर के मध्य बीच, यानी हरियाणा स्थित है। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट है कौन सी नदी, कौन सी नदी हरियाणा की पूर्वी सीमा निर्धारित करके उत्तर प्रदेश से अलग करती है? उस नदी का नाम हमसे पूछा है जो पूर्वी सीमा निर्धारित करती है, यानी पूर्वी सीमा को बनाकर उत्तर प्रदेश से अलग करती है, यमुना नदी। यमुना नदी उस नदी का नाम है जो पूर्वी सीमा निर्धारित करके उत्तर प्रदेश से अलग करती है। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट है, वह कौन सा प्रदेश यानी वह कौन सा राज्य जिसके सभी पर्यटन स्थलों के नाम पक्षियों के नाम पर रखे गए हैं? हरियाणा प्रदेश जो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को बना, उसके सभी पर्यटन स्थलों के नाम पक्षियों के नाम पर रखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या कितनी थी? 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या थी दो सौ तिरपन पॉइंट तिरपन लाख, दो सौ तिरपन पॉइंट तिरपन लाख ये जनगणना के अनुसार यानी 2011 जनगणना के अनुसार हरियाणा की जनसंख्या बताई गई है। तो आप इनको भी अच्छी तरीके से याद करें, क्योंकि जो प्रवेश एग्जाम में जनगणना से रिलेटेड क्वेश्चन है वो भी एग्जामिनर पूछता है। तो प्रवेश एग्जाम से रिलेटेड काफ़ी बार एग्जाम में एग्जामिनर बार बार क्वेश्चन पूछता है, इसलिए मैं हर वीडियो में प्रवेश एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन तकरीबन करवाने का पूरा प्रयास करता हूं। तो ये सेशन और ये वीडियो आप पूरा देखें। तो नेक्स्ट है सन 2011, सन 2011 की जनसंख्या के अनुसार, सॉरी सन 2011 की जनगणना के अनुसार, सन 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा में लिंगानुपात कितना है? तो सन 2011 की जनगणना यानी जनगणना हुई थी तो उसके अनुसार हरियाणा में लिंगानुपात कितना है? आठ सौ सतहत्तर, आठ सौ सतहत्तर दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार हरियाणा के अंदर लिंग अनुपात रहा है। नेक्स्ट है सन 2011, सन 2011 की जनगणना के अनुसार, सन 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो हरियाणा की जो जनसंख्या का घनत्व है 2011 की जनगणना के अनुसार वो कितना रहा है? पाँच सौ तिहत्तर। तो पाँच सौ तिहत्तर दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व हरियाणा का रहा है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट है अंग्रेजों ने हरियाणा को पंजाब में कब मिलाया? अंग्रेजों ने हरियाणा को पंजाब में कब मिलाया था? अठारह सौ अट्ठावन में। Very very most important question है, क्योंकि काफ़ी बार पूछ लेते हैं। वैसे तो आप सभी को मालूम है हरियाणा कब बना, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। तो इसमें पूछा अंग्रेजों ने हरियाणा को पंजाब में कब मिलाया? सन अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में, तो यानी अठारह सौ अट्ठावन में मिलाया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है इस सेशन का, पंजाब हरियाणा का सीमांकन किस आयोग ने किया? यानी पंजाब हरियाणा का सीमांकन किस आयोग ने किया? जेसी शाह आयोग। जेसी शाह की रिपोर्ट हम पढ़ते हैं, यानी जेसी शाह रिपोर्ट के अनुसार पंजाब हरियाणा का सीमांकन किया गया। तो जेसी शाह आयोग की रिपोर्ट कब लागू की गई, इसका जवाब भी साथियों आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, वरना मैं अगली वीडियो में इसका आंसर बता दूंगा। तो दोस्तों आज का सेशन यानी आज की वीडियो हमारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक दोस्तों Thanks for watching, Jai Hind Jai Bharat. जल्दी ही अगले सेशन यानी अगली वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं।